Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ सिक्स हेयर स्टाइल की वीडियो शेयर कर रही हूँ और ये हेयर स्टाइल बनाने के लिए मैंने Zigzag Hair Band का यूज़ किया है। ये सारे हेयर स्टाइल बनाने काफ़ी ज़्यादा ईजी एंड काफ़ी ज़्यादा Stylish लुक आएगी। तो गाइज़, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए Friends, बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़, आज जो सिक्स हेयर स्टाइल मैं आपको बनाने सिखाऊंगी, ये सारे हेयर स्टाइल काफ़ी ज़्यादा इजी हैं। आप इन्हें घर पर भी करके रख सकते हैं। अगर आपको कॉलेज जाना है तब भी आप ये वाले हेयर स्टाइल बना सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा इजी है और लास्ट में लुक काफ़ी ज़्यादा Stylish आएगी। तो गाइज़, सबसे पहले तो आपको सारे टेंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव करना है। आपके बालों में बिल्कुल भी टेंगल्स नहीं होने चाहिए और आप चाहे तो किसी सीरम का यूज़ भी कर सकते हैं। सीरम से आपके बालों में काफ़ी अच्छी शाइन आ जाएगी। तो देखिए, मैं इस Zigzag Hair Band का यूज़ कर रही हूँ। आप इजीली अपने लोकल मार्केट स्टोर से इसे बाय कर सकते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं, कॉम्बिंग करके सिंपली मैंने इस क्लिप को मैंने लगाया है, Zigzag Hair Band को मैंने लगाया है और सारे बालों को मैंने इस तरह से ओपन कर लिया है। आप चाहे तो ब्रेड भी बना सकते हैं और चाहे तो पॉनीटेल भी बना सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा ये वाला हेयर स्टाइल लग रहा है। ऐसे लग रहा है जैसे आपने फ्रेंच ब्रेड की हो। तो गाइस, सेकंड हेयर स्टाइल के लिए सबसे पहले तो मैं पॉनीटेल कर रही हूँ, हाई पॉनीटेल कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा लो पॉनीटेल भी नहीं है और बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं है। आपको जैसी अच्छी लगे वैसे आप पॉनीटेल कर सकते हैं। समर में काफ़ी मतलब ये वाले जो हेयर बैंड है ना, इससे बड़े अच्छे अच्छे हेयर स्टाइल बन जाते हैं। समर में आप ये वाले हेयर स्टाइल कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैंने पॉनीटेल की है और आगे से मैंने कुछ इस तरह से बाल निकाल लिए हैं ताकि एक बाउंस सा आ जाए बालों में, बाल ज़्यादा चिपके चिपके ना लगें। और अब मैं इस हेयर बैंड का यूज़ करूँगी। ये भी हेयर स्टाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप कॉलेज जा रहे हैं तो तब भी आप ये वाला हेयर स्टाइल कर सकते हैं और इसके साथ आप इंडियन एंड वेस्टर्न दोनों आउटफिट के साथ ये वाला हेयर स्टाइल बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। बहुत अच्छी लुक आती है, काफ़ी अच्छी Stylish लुक आती है। तो देखिए गाइस, पॉनीटेल के साथ ये वाला हेयर बैंड लगाया हुआ कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। साइड से आप इस तरह से फ्लिक्स निकाल सकते हैं। आप चाहे तो लंबी लंबी फ्लिक्स भी निकाल सकते हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगेंगी। तो आप देख सकते हैं कि इसे निकालना भी काफ़ी ज़्यादा इजी है। पहले मुझे लगा कि इसे निकालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, बाल काफ़ी ज़्यादा इसमें अड़ेंगे, मतलब इसमें काफ़ी बाल फंसेंगे, बट इसे निकालना भी काफ़ी ज़्यादा ईजी है। तो गाइज़, अब मैं थर्ड हेयर स्टाइल करने लगी हूँ। थर्ड हेयर स्टाइल के लिए आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने सेंटर पार्टीशन किया और अच्छी तरह से मैं कॉम्बिंग कर रही हूँ। कोई भी हेयर स्टाइल अगर आप कर रहे हैं तो सबसे पहले आपके बालों में अच्छी तरह से कॉम्बिंग होनी चाहिए। देखिए, सेंटर पार्टीशन करने के बाद मैं Zigzag क्लिप का इस तरह से यूज़ कर रही हूँ, हेयर बैंड का।
सेंटर पार्टीशन करने से ना इसकी लुक बड़ी अच्छी आती है। अब मुझे दोनों तरफ़ पॉनीटेल बनानी है। आप चाहें तो हाई पॉनीटेल भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर लो पॉनीटेल की है। वेस्टर्न आउटफिट के साथ ये वाला हेयर स्टाइल किया हुआ बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है, काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लुक आती है। साइड से आप इस तरह से फ्लिक्स निकाल लीजिए। देखिए मैंने लंबी लंबी फ्लिक्स निकाल ली और ये कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही हैं। समर में ऐसा हेयर स्टाइल किया हुआ बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आपने वेस्टर्न आउटफिट भी पहना है तब भी उसके साथ भी ये वाला हेयर स्टाइल बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश लुक देगा। तो देखिए दोनों तरफ़ मैंने ये पतले पतले रबड़ बैंड डाल लिए हैं दोनों पॉनी टेल्स में और दोनों तरफ़ से मैंने फ्लिक्स निकाल ली हैं और आप देख सकते हैं कि ये वाला हेयर स्टाइल कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इसके साथ सिंपल सा आप काजल यूज़ कीजिए, न्यूड लिपस्टिक यूज़ कीजिए और आपकी लुक कितनी ज़्यादा स्टाइलिश आएगी। आप देख सकते हैं पॉनीटेल दोनों कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही हैं। सिर्फ एक क्लिप का यूज़ करने से, सिर्फ एक हेयर बैंड का यूज़ करने से कितना सुंदर एंड स्टाइलिश हेयर स्टाइल बना है। तो आपको कौन सा हेयर स्टाइल ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कौन सा हेयर स्टाइल ज़्यादा अच्छा लगा। तो अब मैं नेक्स्ट हेयर स्टाइल करने लगी हूँ। नेक्स्ट हेयर स्टाइल के लिए आप देख सकते हैं कि मैंने सबसे पहले साइड से बाल लिए हैं। एक साइड से मैंने ज़्यादा बाल ले लिए हैं और मुझे यहाँ पर पफ बनाना है। ये हेयर स्टाइल करना भी काफ़ी ज़्यादा इजी है। आप चाहे तो ना ब्रेड भी बना सकते हैं या फिर पॉनीटेल भी कर सकते हैं या फिर अपने बालों को ओपन भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर हाई पफ नहीं किया है, बहुत ज़्यादा हाई पफ मतलब पफ को ज़्यादा वॉल्यूम नहीं दी है। सिंपल सा मैंने पफ किया है क्योंकि मुझे क्लिप का यूज़ करना है, हेयर बैंड का मुझे यूज़ करना है। और यहाँ पर मैं टिक टैक क्लिप लगा रही हूँ अपने पफ को अच्छी तरह से सिक्योर करने के लिए। तो देखिए इस तरह से मैंने पफ बनाया और दोनों साइड से मैं बालों को खुला ही छोड़ रही हूँ। आप चाहे ना तो साइड से रोल रोलिंग करके ब्रेड भी बना सकते हैं। वो वाला हेयर स्टाइल भी काफ़ी ज़्यादा इजी लगता है। और अब मैं ये वाला हेयर बैंड का यूज़ कर रही हूँ, Zigzag Hair Band का। तो देखिए आपको पफ वाली लुक भी आ रही है और कितना ज़्यादा सुंदर ये वाला हेयर स्टाइल लग रहा है। आगे से ना आप इस तरह से बाल भी निकाल सकते हैं, इससे और अच्छा पफ बन जाएगा। इस क्लिप को यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा इजी है और जस्ट टेन रुपीज़ या फिफ्टीन रुपीज़ में आप लोकल मार्केट स्टोर से इसे बाई भी कर सकते हैं। तो देखिए अब मैं एक और हेयर स्टाइल कर रही हूँ, इसमें भी मैं पफ बना रही हूँ और इसमें मैंने बाल काफ़ी ज़्यादा लिए हैं। मैंने मतलब आगे से बाल काफ़ी ज़्यादा लिए हैं और फ्रंट से मैं इस तरह से फ्लिक निकाल रही हूँ। मुझे फ्लिक्स निकालना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, लुक बड़ी अच्छी आती है आपकी।
और ये वाला पफ बनाने के लिए ना आप देख सकते हैं कि मैं रबड़ बैंड का यूज़ कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर लाइट पिंक कलर के रबड़ बैंड का यूज़ किया है। आप चाहे ना ब्लैक रबड़ का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर बिल्कुल पतला सा सिंपल से ब्लैक रबड़ बैंड का भी यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा ना कि जो आपका रबड़ बैंड है वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा। तो आप देख सकते हैं कि बालों को आगे की तरफ मैंने पुश किया है और मैं अब टिक टैक पिन लगा रही हूँ। एक मैंने राइट साइड से लगाई है और एक लेफ़्ट साइड से, फ्रंट से फ्लिक्स निकाल ली हैं और अब मैं इस Zigzag Hair Band का यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए इस तरह से आपको इस हेयर बैंड को लगाना है। इससे आपको पफ वाली लुक भी आएगी। और आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से मैंने पफ बनाया वो मेरा सारा दिन भी नहीं ये वाला हेयर स्टाइल मेरा ख़राब होगा। आप चाहे तो पॉनीटेल भी पीछे से कर सकते हैं या फिर ब्रेड भी बना सकते हैं या फिर बालों को खुला भी छोड़ लीजिए। तो आप देख सकते हैं कि ये सारे हेयर स्टाइल करने कितने ज़्यादा इजी हैं। आप घर पर इन्हें करके रख सकते हैं। अगर आपको कॉलेज जाना है या फिर आप ऑफिस गोइंग गर्ल भी हैं तब भी आप ये वाले हेयर स्टाइल कर सकते हैं। तो गाइज़ जो नेक्स्ट हेयर स्टाइल है, सबसे लास्ट वाला हेयर स्टाइल, ये भी काफ़ी ज़्यादा इजी है। आप देख सकते हैं सारे बालों को मैंने इस तरफ साइड पर कर लिया है और साइड पर मैं इस तरह से रबड़ बैंड डाल रही हूँ। रबड़ बैंड डालकर मुझे फ्रंट से मैंने फ्लिक्स निकाल ली हैं और अब मैं ये Zigzag Hair Band का यूज़ कर रही हूँ। सारे ही हेयर स्टाइल काफ़ी ज़्यादा सिंपल एंड स्टाइलिश है। बस एक तरह से लुक चेंज हो जाती है आपकी। तो गाइज़ I hope आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो। आपको मेरी ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, Bye.